राकेश जी, बहुत धन्यवाद। मंच पर बैठे आदरणीय बड़े भाई, बिहार के स्वास्थ्य मंत्री और देश के जाने माने चेहरे मंगल पांडे जी, आपको बहुत बहुत नमस्कार। मंच पर ही बैठे मेरे मित्र और मेरे भाई मीडिया प्रभारी अशोक जी, मंच पर बैठे पंकज जी और यहाँ पावन भूमि पटना का नाम कहते ही एक पवित्र भूमि का एहसास होता है। यह देश की धड़कन है और अगर सही मायने में कहा जाए तो हिंदुस्तान का राजनैतिक दिल अगर कहीं बसता है तो वो पटना में ही बसता है। तो पटना के तमाम पत्रकार बंधु और भगिनियों को बहुत बहुत नमन, नमस्कार। आप जानते हैं चुनाव का माहौल बन रहा है पूरे देश में और उसी बीच जिस प्रकार कल हिंदुस्तान ने भारत के प्रधान सेवक, पूरे विश्व के यशस्वी नेता माननीय नरेंद्र मोदी जी का जन्मदिन मनाया, सेवा सप्ताह के रूप में कल नरेंद्र मोदी जी सत्तर वर्ष के हुए, उनका सत्तरवां जन्मदिन था। हम सब ने उनको बधाइयां भी दी, मगर आप जानते हैं वो भौतिक रूप से अपना जन्मदिन नहीं मनाते हैं, वो सेवा के रूप में जन्मदिन मनाते हैं और पार्टी भी सेवा सप्ताह के रूप में जन्मदिन मना रही है। ये प्रक्रिया चौदह से बीस तारीख तक चल रही है। उसी उपक्रम में चूंकि बिहार में चुनाव भी है, सत्तर स्थानों पर, क्योंकि सत्तरवां जन्मदिन है, सत्तर प्रेस वार्ता के माध्यम से बिहार की भूमि जिसके साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का एक खास लगाव है और जिस प्रकार थोड़ी मिनटों के पश्चात, मेरे ख्याल से आधे घंटे के पश्चात हम प्रधानमंत्री को टीवी में भी देखेंगे, वो आज एक महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट को पुनः लॉन्च करेंगे। प्रधानमंत्री को धन्यवाद देने के लिए बिहार की भारतीय जनता पार्टी ने सत्तर स्थानों पर प्रेस कॉन्फ्रेंस रखा है। मैं बिहार की जनता और बिहार के भारतीय जनता पार्टी के यूनिट का धन्यवाद करता हूं कि इस प्रकार का उन्होंने एक दूरदर्शिता दिखाई है। बंधुगण, वैसे तो राजनीतिक प्रेस कॉन्फ्रेंस है, अभी मैं आ रहा था तो लोग कह रहे थे कि आज आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या बोलेंगे, क्योंकि ये जो पूरा चुनाव होने वाला है ये तो नीतीश जी वर्सेस नन है। एक तरफ नीतीश जी हैं, दूसरे तरफ कौन है, ये चर्चा का विषय है। कौन है, किसके खिलाफ लड़ाई हो रही है? एक पक्ष तो दिख रहा है, एक पक्ष तो कार्यरत है, एक पक्ष तो मेहनत भी कर रहा है, एक पक्ष के पास ध्येय भी है, किंतु दूसरा पक्ष कहां है और कौन है, इस विषय को लेकर पूरे हिंदुस्तान में एक चर्चा बना है। और दूसरी बात मैं बताना चाहूंगा, जो उत्तर मैंने उनको दिया, जो जनता मुझे आज एयरपोर्ट पे पूछ रही थी कि नीतीश वर्सेस नन, मैंने कहा देखा, देखा जाए तो इसको यह भी कह सकते हैं विकास वर्सेस जेल की लड़ाई है।
एक तरफ नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार जी हैं और दोनों का ध्येय एक ही है, एक विकास पुरुष है, एक विकास बाबू हैं, और दोनों ही चाहते हैं कि हिंदुस्तान बिहार आगे बढ़े, डबल इंजन की सरकार हो और राज्य भी आगे बढ़े, और वहीं जो दूसरा मुख्य नेता है वो जेल के अंदर है। और जेल के अंदर कोई भारतीय जनता पार्टी इत्यादि हम जेल इस राजनीतिक दृष्टिकोण से नहीं कर रहे हैं, कर्तृत्वों के कारण से कानून के माध्यम से वो जेल में हैं। तो विकास वर्सेस जेल का ये चुनाव है। अगर सही मायने में देखा जाए दूसरे पक्ष कांग्रेस और आरजेडी को, वहां क्या हो रहा है आप खुद बताइए। अगर मैं कहूं युवराजों में लड़ाई हो रही है, राजकुमार और राजकुमारियों में संपत्ति को बांटने की लड़ाई चल रही है, तो यह भी अनुचित नहीं होगा। मैं तो दूर दिल्ली में सुन रहा हूं कि यहां भाई भाई की लड़ाई चल रही है, और दिल्ली में तो मैं देख रहा हूं कि कहीं ना कहीं भाई बहन के बीच में अनबन है। तो एक पार्टी में भाई बहन के बीच में अनबन है, तेईस लोग चिट्ठी लिखते हैं, कुछ भाई के पक्ष में कुछ बहन की पक्ष में, वहां भी अनिर्णयता की स्थिति है और यहां भी दो भाइयों के बीच में अनिर्णयता की स्थिति है। तो ये आज बिहार की जो बारह करोड़ जनता है वो निर्णय लेगी कि एक तरफ सकारात्मकता खड़ी है, एक तरफ निर्णय लेने की क्षमता खड़ी है और दूसरी तरफ कहीं ना कहीं परिवार में ही बंटवारे की परिस्थिति चल रही है, किसको चुनना है ये बिहार की बारह करोड़ जनता बिल्कुल निर्णय लेगी। बंधुगण, चाहे कमल हो चाहे तीर और कमान, आप देखिएगा किस प्रकार से रिकॉर्ड तोड़ मतों के साथ इस बार चुनाव के नतीजे आने वाले हैं। जहां तक लालटेन का सवाल है, मैं तो बिल्कुल सत्य कह रहा हूं, लालटेन में ना तो अब तेज है और ना ही प्रताप है। ये तेज और प्रताप केवल नाम में है, लालटेन में नहीं है। लालटेन में ना तो तेज है ना प्रताप है, ये केवल नाम में है। बंधुगण, व्यक्तिगत रूप से पूछा जाए तो बहुत दुख हुआ चार पांच दिन पहले जब रघुवंश बाबू हमारे बीच नहीं रहे। कुछ मनुष्यों को, कुछ नेताओं को, कुछ पुरुषों को, कुछ व्यक्तियों को पार्टी के संदर्भ से सदैव सदैव ऊपर देखा जाता है। रघुवंश बाबू को ऐसे ही पूरे हिंदुस्तान ने पार्टी के संदर्भ से ऊपर देखा था, मगर उनका जो अंतिम क्षण था वो बहुत ही वेदना से भरा हुआ था। उनकी जो चिट्ठी थी बहुत वेदना से भरी हुई चिट्ठी थी और उनके चिट्ठी के पश्चात जिस प्रकार का कमेंट तेज प्रताप जी ने किया था कि समुंदर में से अगर एक लोटा पानी निकाल दिया जाए तो उससे कुछ नहीं फर्क पड़ता है। और आज मैं आपके इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहता हूं, दुख के साथ कहता हूं, जहां भी रघुवंश बाबू होंगे वो सुन रहे होंगे कि ये जो एक लोटा पानी आपने समुंदर से निकाला है, इसी एक लोटे पानी से ही।
राजनैतिक तर्पण होगा। इसी एक लोटे पानी से आरजेडी का राजनैतिक तर्पण होगा। इतने बड़े नेता को आपने इस प्रकार के शब्दों से परिभाषित किया, एक लोटा पानी समुंदर में से। बंधुगण, अब मैं विकास के एजेंडे पर आता हूं। यथाशीघ्र हम प्रधानमंत्री को भी सुनेंगे। मैं कंपेरेटिव चार्ट बहुत जल्दी रखता हूं। आप 2005-6 और 2020-21 के बीच में किस प्रकार बहुत कुछ बदला है। उस समय राज्य का बजट बाईस हजार करोड़ रुपए का होता था, अब दो लाख ग्यारह हजार करोड़ का है। उस समय कृषि का बजट 241 करोड़ का होता था, अब कृषि का बजट 3152 करोड़ का है। उस समय शिक्षा की बजट 4340 करोड़ का था, अब 35,000 करोड़ से भी अधिक का है। उस समय स्वास्थ्य का बजट, स्वास्थ्य मंत्री बैठे हुए हैं, उस समय स्वास्थ्य का बजट, बजट एक हजार करोड़ रुपए का होता था, अब स्वास्थ्य का बजट दस हजार नौ सौ पैंतीस करोड़ रुपए का है। रूरल वर्क्स बजट जो होता था उस समय वो 496 करोड़ का होता था, अब 10,640 करोड़ का है। रोड कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट का बजट 2005-6 में मात्र 520 करोड़ का होता था, अब वो 6,706 करोड़ का है। ऊर्जा विभाग का बजट 2005-6 में 2050 करोड़ का होता था, अब वो 5,600 करोड़ लगभग का है। भवन निर्माण का बजट 2005-6 में 142 करोड़ का होता था, अब वो पांच हजार तीन सौ पंचानवे करोड़ का है। बंधुगण, आप जानते हैं कि किसान, किसानों के सम्मान के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नीतीश जी ने क्या काम किया है। किसान सम्मान निधि योजना, फसल बीमा योजना, कृषि सिंचाई योजना, इन सब के विषय से आप अवगत हैं। बिहार के, अगर बिहार के किसानों के बारे में बात की जाए तो लगभग बहत्तर लाख किसानों को जिस प्रकार से छह हजार रुपए प्रति वर्ष किसान सम्मान निधि योजना के माध्यम से उनके खाते पर पहुंचा है, यह अपने आप में एक बहुत बड़ी योजना है, यह अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। बंधुगण, हमारे देश के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र बाबू, राजेंद्र बाबू के नाम पर राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय में परिवर्तित करके नरेंद्र मोदी जी ने बिहार को एक सौगात दिया है, एक उपहार दिया है। युवाओं के लिए भी जिस प्रकार कौशल विकास किया गया है और उसके लिए 1550 करोड़ रुपए आवंटित किया है नरेंद्र मोदी जी ने केवल बिहार के लिए। एक लाख से भी अधिक युवाओं का तकनीकी रूप से बिहार के लिए की गई है। विकास की पटरी और रेल, आज रेल के लिए विशेष दिवस है क्योंकि कुछ मिनटों के पश्चात रेल के विषय को लेकर और कई परियोजनाओं को आज नरेंद्र मोदी जी लॉन्च करेंगे, यशस्वी प्रधानमंत्री आज लॉन्च करेंगे। ठीक उसी प्रकार रेल के विद्युतीकरण, इलेक्ट्रिफिकेशन और नए रेल लाइन बिछाने के लिए 8,870 करोड़ रुपए का आवंटन केंद्र सरकार ने मात्र केवल बिहार राज्य के लिए किया है। आप सोचिए कितनी बड़ी बात है ये। पर्यटन को बढ़ावा, बौद्ध धर्म को बढ़ावा देने के लिए जो बौद्धिक पर्यटन क्षेत्र यहाँ पर है, उसके लिए बुद्ध सर्किट और रामायण सर्किट, इन सब के लिए लगभग 600 करोड़ रुपए का आवंटन केंद्र सरकार ने बिहार के लिए किया है। डिजिटल बिहार को बढ़ावा देने के लिए और डिजिटल क्रांति बिहार में आए, उस कारण एक विशेष पैकेज 450 करोड़ रुपए का दिया गया है, जिसके तहत भागलपुर और दरभंगा में 20 करोड़ की लागत से सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क बनाया जा रहा है। मेडिकल इंक्यूबेटर एनआईटी पटना में इलेक्ट्रॉनिक और आईईसीटी का प्रावधान किया गया है। 150 करोड़ रुपए की लागत से बिहार के इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण क्लस्टर स्थापित किया जा रहा है। तो कुल मिलाकर 450 करोड़ रुपए डिजिटल क्रांति के लिए खर्च हो रहा है। ठीक उसी प्रकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का सपना था कि हवाई चप्पल पहनने वाला भी हवाई यात्रा कर सके और नागरिक उड्डयन को आगे बढ़ाने के लिए लगभग 2700 करोड़ रुपए बिहार के लिए आवंटित किया गया है केंद्र सरकार से। पटना का जो एयरपोर्ट हम देखते हैं, बाबू जगजीवन जय हाँ, जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डा, जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डे को किस प्रकार और उसका डेवलपमेंट करना है, उसके लिए 2000 करोड़ रुपए और अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट उसको बनाने के लिए दिया गया है। दरभंगा में विमान सेवा को आगे बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री जी ने जो कदम उठाया है वो अपने आप में बिहार की जनता के लिए एक बहुत बड़ी सौगात है, एक तोहफा है।